Jasyaika nisheshito kalamathavalamba jivanti loma vilaja jagadannanatha Vishnura mahanasa iho jasya kala vishesha Govindamadi purusham tamaham bhajami. Jasyaika nisheshito kalamathavalamba jivanti loma vilaja jagadannanatha Vishnura mahanasa iho jasya kala vishesho Govindamadi purusham tamaham bhajami. Gauriya Goshtipati <clears throat> Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Paramahansa Jagat Guru ji ने बताएं, मानव जब तक तर्क पंथा को अवलंबन करके आगे बढ़ने का कोशिश करता है तब तक ये धोखा खा जाता है, ये धोखा खा जाता है। गौड़ीय गोष्ठीपति श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद परमहंस जगत गुरु जी ने बताएं, तर्क पंथा से गुरु तत्व अंतर्ध्यान हो जाता है। तर्क पंथा से गुरु तत्व अंतर्ध्यान हो जाता है और केवल माया तत्व सामने आ जाता। ये प्रभुपाद जी ने ये बताया कि जब तक आदमी तर्क पंथा को अपनाए तब तक ये धोखा खा जाए, तब तक ये धोखा खा जाए। तर्क पंथा से गुरु तत्व अंतर्ध्यान कर लेता है। प्रभुपाद जी ने ये बताया, अर्थात माया तत्व सामने आ जाए, सामने तो है ही है, आ जाएगा क्या, सामने तो है ही है। प्रभुपाद जी ने बताया, मानव जब तक तर्क पंथा को ग्रहण करके आगे बढ़ने का कोशिश करे तब तक गुरु दर्शन होता नहीं, तब तक गुरु दर्शन होता नहीं, लघु दर्शन होता है। <clears throat> Shri Gurupad पद्म का बानी, श्री गुरुपाद पद्म का बानी बा सत्य प्रवचन से दफा होकर दूसरा कोई सत्य हो नहीं सकता। आई बात समझ में। श्री गुरुपाद पद्मों का बानी बा सत्य प्रवचन से अलग सा कोई सत्य हो नहीं सकता। जैसे निताय निताय चरण सत्य ताहार सेवक नित्य, निताय चरण सदा करो आस, ये संभव नहीं। गुरुपाद पद्मों का वाणी व सत्य प्रवचन से दफा होकर दूसरा कोई सत्य हो नहीं सकता। यही वास्तव सत्य, यही वास्तव सत्य का निष्ठा, यही वास्तव सत्य का निष्ठा परीक्षा करने के लिए जो मन का अंदर में, जो संदेह, डाउट उपस्थित होता है, इसी का नाम तर्कपंथा है, इसी का नाम है तर्कपंथा। जो लोग तर्कपंथी है, जो लोग तर्कपंथी है, ये लोग गुरुपाद पद्म का अवज्ञा कर बैठते हैं। जो लोग तर्कपंथी हैं वो लोग गुरुचरण का अवज्ञा कर बैठते हैं। ये होगा ही होगा। एकमात्र गुरुपाद पद्म ही, एकमात्र गुरुपाद पद्म ही तमाम हमारा संशय संदेह, अलग किस्म का बाद मीन प्रभुपाद कहते थे, अगर किसी जगह आप बोलो अचिंत्य भेदाभेद बाद, प्रभुपाद कहते ये गलत है, क्योंकि हम लोग को बोलना है अचिंत्य भेदाभेद तत्व, नॉट बाद। प्रभुपाद कहते थे अगर बाद बोलोगे तो विवाद आ जाएगा। प्रभुपाद कहते थे अगर बाद बोलोगे तो विवाद आए, जरूर आएगा, विवाद आ जाएगा। इसलिए हमारा गौड़ीय सिद्धांत में बाद बोल के कुछ होता नहीं, हमारा कोई इज्म नहीं होता। जैसे बाद माने कम्युनिज्म है, फैसिज्म, मार्क्स है ना, मार्क्सिज्म जो बोलता है, फिर उसका बाद है कैपिटलिज्म, और उसका बाद बोलता है क्या बोलता है, साम्राज्यवाद, साम्राज्यवाद, ये सब शब्द बोलता है। तो हमारा कोई वाद नहीं है, क्योंकि वाद होने से विवाद होता है। वैष्णव जगत में जो सिद्धांत है, इसमें बाद बोलकर कुछ नहीं रह सकता। एक बार बोल दिया तो सिद्धांत तो ये परफेक्ट है, इसके विवाद नहीं चलने वाला, विवाद नहीं चलेगी, हो नहीं सकता। <clears throat> इसीलिए एकमात्र गुरुपाद पद्म ही, इसीलिए एकमात्र गुरुपाद पद्म ही तमाम संदेह, संशय, वाद विवाद का समाधान और निरसन करने में समर्थ है। तर्कों का कोई प्रतिष्ठा नहीं है। तर्को अपतिष्ठो, तर्को अपतिष्ठो श्रुतयो विभिन्न, तर्को अप्रतिष्ठो श्रुतयो विभिन्न, नाशो मुनिर्यस्य मतम न भिन्नम, धर्मस्य तथ्यम निहितो गुहायम, महायनो येनो गतो सपंथा। तर्को अपतिष्ठो श्रुतयो विभिन्न, नाशो मुनिर्यस्य मतम न भिन्नम, धर्मस्य तत्वम निहितो गुहायम, महायनो येनो गतो सपंथा। आमनाय रास्ते में अर्थात आमनाय रास्ते में अर्थात शौत पंथा में आमनाय रास्ते में आमनाय रास्ते में अर्थात शौत पंथा में विशुद्ध रास्ते में सत्य परम सत्य वस्तु जाना जा सकता है। आमनाय रास्ते में या सौत पंथा में एक ही बात है, एकमात्र सौत पथ में, आमनाय पथ में, विशुद्ध रास्ते में परम सत्य वस्तु जाना जा सकता है। ये परिवर्तन करने का योग्य नहीं है। It is not subject to any amendment. Srila Vaman Goswami Maharaj भी कहते थे, जो अपराकित जगत का जो सिद्धांत वाणी है ये सब अमेंडमेंट का योग्य नहीं है। जैसे पार्लियामेंट में कोई नियम नीति का अमेंडमेंट हो सकता है कि रूल्स एंड रेगुलेशन का, लेकिन अपराकित जगत में कोई अमेंडमेंट बोल के कुछ नहीं है। वही अपरिवर्तनीय, वही अपरिवर्तनीय, वही अपरिवर्तनीय सत्य का प्रदाता इन्हीं का नाम है गुरुपाद पद्म। उसी अनऑल्टरेबल, उसी अपरिवर्तनीय, उसी अपरिवर्तनीय सत्य का प्रदाता, एब्सोल्यूट ट्रूथ का प्रदाता, परम सत्य वस्तु का जो प्रदाता है, इसी का नाम है गुरुपाद पद्म। इसी का नाम है गुरुपाद पद्म। गुरुद्रोही, जो लोग गुरुद्रोही है, गुरु सेवा का नाम पे, गुरु सेवा का नाम लेकर जो गुरुद्रोही किया है, ये गुरुद्रोही दुनिया में आजकल पूजित है। हैरान की बात है, आजकल जमाना ऐसा हो गया जो गुरुद्रोही है उसी का पूजन हो रहा है पूरा तमाम दुनिया में। हैरान की बात है। गुरुद्रोही का सिम्टम है जो गुरुवर्गों का अनुमोदित नहीं है, गुरुवर्गों का अनुमोदित नहीं है, उसी रास्ते में चलना इसका नियम है गुरुद्रोही का। गुरुद्रोही का सिम्टम है शुद्ध गुरु वैष्णव का जो विचार है इसको सहन नहीं कर सकता। शुद्ध गुरुद्रोही का सिम्टम है इसका मीठा छुरी है, वचन में मीठा छुरी रहता है, क्योंकि यही उसका एकमात्र सपोर्ट। मीठा छुरी के द्वारा ये काट देता है शुद्ध भक्ति सिद्धांत हो, लेकिन काट नहीं पाता, काट नहीं पाता, काटने का कोशिश करता है। शुद्ध गुरु वैष्णव को भगा देता है, निमंत्रण नहीं करता, उसका विरुद्ध आचरण करता, उसका आचरण का, उसका सिद्धांतों का उल्टा आचरण करता है ये लोग। ये सिम्टम है गुरुद्रोही का। गुरुद्रोही गुरुजी का साथ नॉन कोऑपरेशन करता है। <clears throat> गुरुद्रोही गुरु का साथ पहले नॉन कोऑपरेशन करता है, उसका बाद क्या करता है, कंपटीशन करता है। अर्थात पहले असहयोगिता, पहले असहयोगिता, नॉन कोऑपरेशन, असहयोगिता, उसके बाद प्रतियोगिता शुरू कर देता है, कंपटीशन विद गुरुदेव, गुरुवर्ग। इसके बाद विरोधिता, डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन। ये है गुरुद्रोही का नैकेड चरित्र है, ये है गुरुद्रोही का नैकेड पिक्चर। दुनिया जहन्नुम में जाए, हम क्या करें? कोई अगर सुनने के लिए तैयार नहीं है तो जाए, हम क्या करें?
गुरुद्रोही का तर्कनिष्ठ हृदय में जो विचार प्रणाली रहता है पूरा उल्टा, प्रभुपाद गुरुवर्गों का पूरा उल्टा, पूरा पूरा दुनिया इन लोगों का, इन हरामखोरों का, इन सब हरामखोरों का चरण में अपना जिंदगी सेक्रीफाइस कर रहा है। इन सब हरामखोरों का चरण में जगतवासी अपना जीवन जिंदगी सेक्रीफाइस कर रहा है। हम क्या करें, हम क्या करें? परम पूज्य केशव गोस्वामी महाराज कहते थे, परम पूज्यपाद केशव गोस्वामी महाराज कहते थे, जहां जो चीज मिलता नहीं, परम पूज्यपाद केशव गोस्वामी महाराज कहते थे, परम पूज्यपाद केशव गोस्वामी महाराज कहते थे, जहां जो चीज मिलता नहीं वहां से वही चीज प्राप्त करने का जो इच्छा है, ये लोगों का बीमारी है। जहां से जो चीज मिलता ही नहीं वहां से वो चीज मिलने का जो प्रचेष्टा, ये दुनिया का एक बीमारी है। क्या करूं? वहां रूपानुगो भजन नहीं है, वहां रूपानुगो भजन नहीं है, वहां भक्ति नहीं है, वहां क्यों जा रहा है? Why you are going to sacrifice your life there? हैं? केशव गोस्वामी कहते थे सब उल्लू का पट्टा है, जहां जो चीज मिलता नहीं वहां से वो चीज प्राप्त करने का जो इच्छा है, यही है गलती, यही है हमारा गलती। वहीं मैं अपना जीवन जिंदगी सेक्रीफाइस करना चाहता हूं, यही मेरा बीमारी है। क्या करूं? जगतवासी का यही बीमारी है। गुरुद्रोही का तर्कनिष्ठ हृदय में जो विचार प्रणाली है, गुरुद्रोही बाहरी विचार में गुरु का सेवक है, लेकिन गुरुद्रोही है। मैं कसम से बोल रहा हूं, वो गुरुद्रोही है। उसका मुंह दर्शन करने से आपका जिंदगी काला बन जाएगा, आपका जिंदगी काला बन जाएगा, काला बन जाएगा, काला बन जाएगा आपका जिंदगी। Be careful. गुरुद्रोही का तर्कनिष्ठ हृदय में जो विचार प्रणाली है, इसमें गुरुवावज्ञा, गुरु अवज्ञा ओ शास्त्र अवज्ञा छोड़कर और कुछ नहीं हो सकता। ध्यान दे, गुरु अवज्ञा और शास्त्र अवज्ञा छोड़कर गुरुद्रोही का तर्कनिष्ठ हृदय में और कुछ नहीं रह सकता है। क्या करें?
याद है ब्रह्मा जी जब तक तर्क पंथा का अवलंबन किया था तब तक धोखे में चला गया था। बाद में जब ब्रह्मा जी ने अपना आत्मसमर्पण करके कह दिया कि ज्ञाने प्रयास मुदपास्य नमंत एव जीवंती सन्मुखरीतम भवदीय वार्ताम स्थाने स्थिता सुतिगताम तनुवांग मनोवीर जे प्रयासो अजीतो जीतो ओसी तो स्त्रीलोक्याम। भगवान ने कह दिया, यही ब्रह्मा जी ने कह दिया, ब्रह्मा जी ने कह दिया ज्ञाने प्रयास मुदपश्य, ज्ञान का प्रयास, तर्कों का प्रयास मैं फेंक दिया। ज्ञाने प्रयास मुदपश्य नमंती एवं, नमंती मतलब शरणागति होकर, जीवंती कैसे जियोगे, जीवंती सन्मुख रीतम भवदीय वार्ता, साधु गणों का संत महात्मा के चरण बिंद में बैठकर इन लोगों के आमने सामने बैठकर Harikatha सुनेंगे, कीर्तन सुनेंगे। क्योंकि सतांग प्रसंगात मम वीर्य संवितो, सतांग प्रसंगात मम वीर्य संविद भवन्ति हृत्कर्ण रसायन कथा तज्योषणात् आसु अपवर्गणी सद्या भक्ति रतिर अनुक्रमिष्यति। यही है ब्रह्मा जी ने जब तक ज्ञाने प्रयास मुदवश्य नमंती एव और होकर नमंती एवं शरणागत होकर जीवंती साधुगणों के साथ जो रहने का विचार कर लिया, क्योंकि साधुगण के संग में भगवत कथा का प्रवृत्ति जागृत होता है। Harikatha तो चलती ही रहता है संत महात्मा का मुखारविंद से। सो ज्ञाने प्रयास मुदवश्य नमंती एव जीवंती सन्मुखरीतम भवति। सत सन माने साधु, मुखो इरितम माने गीतम, भवदीय वार्ताम भगवान तुम्हारा जो वार्ता है, तुम्हारा जो प्रवचन है, तुम्हारा जो महिमा है, वो हम सुनते रहेंगे। आज जो आप अजीत हो, आपका नाम है Ajit. You can never be conquered, आपको कभी भी जीता नहीं जाए, और वो आप वही आप पकड़ में आ जाते हो, वही आप पकड़ में आ जाते हो, यही महिमा है।
इसीलिए देवता लोग भगवान को बताए, देवता लोग आए थे देवकी मैया का गर्भ का स्तुति करने के लिए। अथा पिते पदाम्बुजद्वयो प्रसाद लेश अनुगृहित एव ही, ध्यान दे, अथा पिते पदाम्बुजद्वयो प्रसाद लेश अनुगृहित एव ही जानाति तत्त्वम भगवान महिम्नो न च अन्यम एको एकोपि चिरो विचिन्मन। जिंदगी भर करोड़ों करोड़ों इन्फिनिटी पीरियड, अनंत काल अगर नापने वाला विचार रखोगे, if you are going to apply your measuring instrument, scale और टेप, तब तक गुरु वैष्णव का दर्शन संभव नहीं। क्योंकि गुरु वैष्णव भगवान can reserve the right of not being exposed to your sense organ. ये ध्यान देना इस बात पर। तो अथापि ते पदाम्बुजोदय प्रसाद लेश अनुगृत एव ही जानाति तत्तम भगवान महिमा। भगवान आपका चरण का कृपा लेकर, कृपा प्राप्त होने का बाद आपका चरण का महिमा स्वतः हृदय में प्रकाशित हो जाता है। नहीं तो तर्क पंथा अवलंबन करके अनंत काल में आपका तत्व का बारे में जानकारी लेना संभव नहीं है। अथापिते पदाम्बुजद्वयो प्रसाद लेश अनुगृहित एव ही जानाति तत्त्वं भगवान महिमो न चान्य एकोपि चिरन विचिन्मन। ब्रह्मा जी ने अब आत्मसमर्पण कर दिया। ब्रह्मा जी ने थक गया तपस्या करते करते। बाद में भगवान चतुश्लोकी भागवत सुनाए, अपना स्वरूप दिखाए, अपना धाम दिखाए, अपना नाम क्या है, अपना परिकर लीला क्या है, सब कुछ दिखा दिया। इसी का नाम है चतुश्लोकी भागवतम। ज्ञानम परमम गुह्यं में यद विज्ञान समन्वितम सरहस्यम तदंगंच ज्ञान गुदितं मया जवानहम यथा भावो यद रूप गुण कर्म कह तथैव तत्व विज्ञानम स्तुते मदनुग्रह। अहमेवासुमेवाग्रे नान्यज्ज सहसत्परम पश्चादहम यदि तत्त्वजो अवशिष्योस्मि अहम ऋते अर्थम यत् प्रतीतो न प्रतीत चात्मनि तद्विद्वात् आत्मनमयं यथा वासु यथात्मः यथा महांति भूतानि भूतेषु उच्चावचेषु अनु प्रविष्टन्न प्रविष्टानि तथा तेषु न तेषु अहम। एतावदेव जिज्ञासं तत्व जिज्ञासुनात्मनः अन्वय व्यतिरेकाभ्याम यत्सत् सर्वत्र सर्वदा एतत् मतम समातिष्ठ परमेण समाधिना भवानो कल्प विकल्पेषु न विमुह्यति कर्हिचित्। आई बात समझ में? भगवान ने खुद बोला अपना प्रयास प्रचेष्टा से आप कुछ नहीं कर सकोगे, आप कुछ नहीं कर सकोगे। ज्ञानम परमं गुह्यं यद विज्ञान समन्वितम सरहस्यम तदंगंच गृहानो गदितं मया। You accept, I am going to speak. आप ग्रहण करो, मैं बोलने जा रहा हूं। इसका बाद बताया जबान हम यथा भावो यद रूप गुण कर्म कह तथैव विज्ञानम श्रुते मदनुग्रहात्। भगवान आशीर्वाद करके बताया मैं कैसा हूं, मेरा इच्छा क्या है, मेरा सब कुछ। जवान हम यथा भावो यद रूप गुण कर्म कहा, मेरा रूप गुण लीला परिकर सब कुछ। जवान हम यथा भावो यद रूप गुण कर्म कहा तथैव विज्ञान श्रुते मदनुग्रह। मेरा आशीर्वाद के द्वारा ये सब तमाम तत्वों का बारे में आपका हृदय में तत्व विज्ञान प्रकाशित हो जाए, आप जानकारी ले लो। याद है कल हम यहां तक चर्चा किया शंभुलिंगों का बारे में जो श्लोक है ये तो 9, 10 ब्रह्म शंभुलिंग का बारे में, शंभुलिंगों का बारे में शंभुलिंग तत्व 8, 9, 8 और 9 हो गया। इसके बाद 10 नंबर श्लोक से 21 नंबर, इसके बाद 10 नंबर श्लोक से 21 नंबर श्लोक तक सृष्टि तत्व गर्भ, उसका बाद गर्भोदकशायी महाविष्णु से सतो रजो तमगुण का तमगुणों का अधिष्ठात्री देवरूप विष्णु प्रजापति और रुद्र का उदय, इस बारे में जानकारी मिले। इसके बाद जीवों का सृष्टि और संबंध वर्णन किया गया। अब ये चर्चा हो रहा है, सृष्टि चर्चा अब ये हो रहा है।
काल चर्चा किया था, काल यहां तक चर्चा किया था क्या? सहस्र शीर्षा पुरुष सहस्राक्ष सहस्रपात सहस्र बाहुर विश्वात्मा सहस्रांश सहस्रसु। इसका माने क्या है, हमने काल बताया था। उसी जगतपति महाविष्णु का सहस्र सहस्र मस्तक, सहस्र सहस्र लोचन, सहस्र सहस्र चरण, सहस्र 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 बाहु, सहस्र सहस्र अंशे, सहस्र सहस्र अवतार एवं तिनि विश्वात्मा एवं सहस्र सहस्र जन के सृष्टि करें। ये सब तत्वों के बारे में मैंने काल थोड़ा बहुत चर्चा कर पाया, विशेष कुछ नहीं बोल पाया। हमने बताया ब्रह्मा जी जो स्तव के द्वारा भगवान का आराधना करते हैं, भगवान पुरुष, इसका नाम है पुरुष सूक्त मंत्र। ओम सहस्रशीर्ष सहस्रबाहु सहस्रबा, ये जो श्लोक है इसका टीका में गोपाल सहस्रनाम का भी टीका लिखा है जीव गोस्वामी पाद। टीकाकारों ने बताया यहाँ सहस्र इंडिकेट्स इन्फिनिटी, यह जो सहस्र है इस बात समझने का कोशिश कीजिए। ओम सहस्र ओम सहस्र ओम सहस्र पुरुष सहस्राक्ष सहस्र, ध्यान दे इस बात पर। जी टीकाकारों ने बताया ये सहस्र इधर ये इंडिकेशन है अनंत का, क्योंकि नहीं तो विचार में गलती आ जाएगा। कैसे? जैसे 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 अगर आपका हजारों मुंड है, अगर आपका हजारों मुंड है, हेड, अगर आपका हजारों मुंड है तो क्या आंखें 2000 नहीं होगा? नहीं होगी क्या? है? तो आप अगर लिटरल मीनिंग ध्यान दें, अगर आप लिटरल मीनिंग आक्षरिक अर्थ लेना चाहते हो, लिटरल मीनिंग, तब तो गलती बैठेगा। कैसे? जो सहस्र शीर्षा है, जिसका हजारों माथा है, उसका तो आंखें तो डबल होना चाहिए, 2000 होना चाहिए। तो ये माने ये नहीं है। टीकाकारों ने बताया यहां सहस्रों का मतलब है इन्फिनिटी, अनंत, अनगिनत, इन्फिनिटी। सौ सहस्र शिरसा पुरुष सहस्राक्ष सहस्रपात सहस्र बाहुर विश्वात्मा सहस्रांश सहस्रसु। ठीक है ना? तात्पर्य ये है कि यही परात्पर अखिलेश्वर। तात्पर्य ये है, ये सर्व वेदों का स्तवनीय महाविष्णु। वेदश्च सर्वैरहमेव वेद्यो, वेदश्च सर्वैरहमेव वेद्यो, भगवान ने खुद बताया। सो तात्पर्य ये है वही सर्ववेद का स्तवनीय वस्तु महाविष्णु, जिसका बारे में हमने पहले ही शुरुआत किया था एक श्लोक देकर। क्या श्लोक? जस्यैक निशेषितो कालो मथावलंबो जीवंती लोम विलजा जगदंदनाथा विष्णुर महानस इहोजस्व कला विशेषो गोविंदमादि पुरुषम तमहं भजामि। तात्पर्य ये है सर्व वेदों का स्तवनीय वस्तु महाविष्णु अनंत करण विशिष्ट, अनंत करण, करण माने अनंत करण विशिष्ट एवं अवतार सकलेर मूल आद्य अवतार पुरुष। अब इस सिद्धांत को थोड़ा स्पष्ट करने का प्रयास करें।
प्रयास करेंगे, ठीक है। यहाँ पहला बात यह है, जो को निशेषित काल मथावलंब, जिनका एक्सेलेशन और एनिहिलेशन, एनिहिलेशन माने निश्वास को ग्रहण करना, श्वास प्रश्वास, श्वास माने अंदर में ग्रहण करना, प्रश्वास मतलब त्याग करना, यही माने बैठता है, यही माने बैठता है ना। श्वास प्रश्वास मतलब एक्सिलेशन एंड एनिहिलेशन। ये जो निश्वास प्रश्वास महाविष्णु का, इसमें बताया गया, इसमें बताया गया, इसमें बताया गया कि भगवान का निश्वास का साथ अनंत ब्रह्मांड का प्रकटन होता है और भगवान का प्रश्वास का साथ तमाम सृष्टि भगवान का अंदर में समा जाता है। तमाम सृष्टि भगवान का अंदर में, इन्फिनिटी क्रिएशन भगवान के अंदर में समा जाता है, यही माने हैं। और जो का निश्वासित काल मथावलंब, जिनका निश्वास के समय तक ये अनंत ब्रह्मांडो प्रकट रहता है, इसका बाद फिर अंदर चला जाता है, भगवान में समा जाता है। जो का निशेषित काल मतावलंबो जीवंती लोम विलेजा जगदन्ननाथ। जगदन्ननाथ मतलब कैबिनेट मिनिस्टर्स। भगवान ने इस जगत में इंद्र को स्वर्ग का राजा बना दिया, वरुण को जल देवता बना दिया है, वायु देवता को दे दिया वायु का पवनदेव को वायु का देवता बना दिया गया, अग्निदेव को अग्नि का देवता है। सब अपना अपना कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं। जैसे जिस सिस्टम हमारा मिनिस्टर लेवल में चलता है ना, ऐसा ही माफी, ऐसा ही माफी यूं समझ लो कि यही है। तो ये सब कब तक ये लोग कैबिनेट मिनिस्टर रहेंगे? बोले जब तक भगवान का निश्वास है। जिसको निशेषित कालो मथावलंबो जीवंती लोम बिलोजा जगदन्ननाथ। जगत का सब जन सब मालिक बन के बैठा हुआ है जगदन्ननाथा। और विष्णु महानुयो जस्य कला विशेष गोविंद आदि पुरुषोत्तम, वही गोविंद को मैं नमन करता हूं जिसका अंश का अंश कला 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 विशेष। आश्चर्य की बात है, देवता लोग उसी समय तक कर सकता है, इसके बाद नहीं है। जैसे वर्तमान जो इंद्र है, ये तो नेक्स्ट मन्वंतर में अभी बलि महाराज को ये कैबिनेट दिया गया। बलि महाराज जी इंद्र का पद अलंकृत करेंगे। बलि महाराज, ये जो विचार बनता है बड़ा अद्भुत। तो जो देवता लोग कैबिनेट मिनिस्टर बन के बैठा हुआ है, उसका भी आयुष्काल पूर्ण होने से उसको जाना पड़ेगा, उन सभी को जाना पड़ेगा। सहस्र शीर्षा पुरुष सहस्राक्ष सहस्रपात सहस्र बाहुर विश्वात्मा सहस्रांश सहस्रसु। यही जो कारणर्णवसाई महाविष्णु है, यही जो कारणर्णवसाई, यही जो कारणर्णवसाई महाविष्णु, ये जो है कारणर्णवसाई महाविष्णु, ये कारणोदकशायी महाविष्णु से अनंत ब्रह्मांड निकालता है। और जितना सारे अवतार लिखा हुआ है, अवतार जितना सारे अवतार एक एक ब्रह्मांड में होता है। अवतार मतलब इस ब्रह्मांड में इतना अवतार है, से अवतार, ये सारे अवतारों का आद्य अवतार, तमाम अवतारों का ये तमाम अवतारों का ये आद्य अवतार है। तो ये जो है तात्पर्य ये है, सर्ववेदों में जिसका स्तवन किया गया महाविष्णु अंतःकरण अनंतकरण शक्ति विशिष्ट, अनंतकरण शक्ति विशिष्ट एवं अवतार सकलेर मूल आद्य अवतार पुरुष। इसके बाद विचार आता है, हमने बताया था सहस्र शीर्ष मतलब अनंत मुख बाहु विशिष्ट, नहीं तो विचार में गलती हो सकता है, ये यही विचार है। इसके बाद 12 नंबर श्लोक में बताया गया, नारायण स भगवान आपः तस्मात् सनातनत् आविरासित कर्णार्णो निधि संकर्षणात्मकः योगनिद्रां गतो तस्मिन् सहस्रांशः पुरुषः पुरुषम। ध्यान दे, योगो निद्रां गतो तस्मिन् सहस्रांशः स्वयं महान। क्या बताया? नारायण स भगवान आपोस्तस्मात् सनातनात् आविरासित कारुणार्णो निधि संकर्षणात्मकः योगनिद्रां गतो तस्मिन् सहस्रांशः स्वयं महान। स भगवान, स भगवान मीन स भगवान मीन यही भगवान महाविष्णु संकर्षणात्मक नारायण अर्थात गोलोकस्थ मूल संकर्षणेर प्रकाश विग्रह परब्रह्म বা বৈকুণ্ঠস্থ মহাসংকর্ষণের অংশ प्रथम पुरुष अवतार। इन्होंने अगर माइक जगत में नारायण नाम में विचार किया जाए तो अच्छा है, यही जगत का आदमी इसी को माना जाए। यही महाविष्णु, इसका माने क्या है? यही महाविष्णु माइक जगत में नारायण नाम में पूजित होता है। यही सनातन पुरुष से, यही सनातन पुरुष से कारण समुद्र का जल उत्पन्न हुआ है। परब्रह्मस्थो संकर्षणांश, परब्रह्मस्थो संकर्षणांश, परब्रह्मस्थो संकर्षणांश, इसी सहस्रांश परम पुरुष भगवान इसमें जोगो निद्रागतो होके स्वयं करता है। क्या माने है? वही महाविष्णु माइक जगत में नारायण नाम में पूजित होता है। यही सनातन पुरुष से, यही सनातन पुरुष से कारण समुद्र जल उत्पन्न हुआ है। परब्रह्मस्थो संकर्षण, इसी संकर्षण परम पुरुष भगवान अर्थात जिनमें जोगनिद्रागत होके भगवान शयन करता है। श्लोक को दोबारा दोहराए अच्छा है, इसके बाद नेक्स्ट श्लोक में जाएंगे। नारायण स भगवान आपोस्तस्मात् सनातनात् आविरासित करुणार्णो निधि संकर्षणात्मकः जोगो निद्राम गतोस्तस्मिन् सहस्रांशः सहस्रो महानो। क्या बताए, ध्यान दे। नारायण स भगवान आपः तस्मात् सनातनात् आविरासीत कर्णार्णो निधि शंकर्षणात्मकः। जोगो निद्राम गतोस्तस्मिन्, जोगो निद्राम गतोस्तस्मिन् सहस्रांशः स्वयं महानो। इसका माने है ये महाविष्णु का एक एक रोम कूप में, रोम जानते हो ना, बॉडी हेयर टिप्स, महाविष्णु का रोम रोम में अनंत ब्रह्मांड विराजमान है। रोम रोम में महाविष्णु का रोम विवर में अनंत ब्रह्मांड रहता है। महाविष्णु का रोम विवर समूह में संकर्षण का चित बीज समूह अनंत होमांड रूपे जातो है। महाविष्णु का रोम विवर समूह में संकर्षण का जो चित बीज समूह अनंत होइमा अंड रूपे जातो हुआ है। एंड एवं वही वो सब तमाम वो जो होइमांडो, I mean golden egg, होइमांडो mean आप समझोगे नहीं हिंदी में, इसका नाम है गोल्डन एग, सोनार डीम। वही सब होइमांडो सोने का डीम मतलब डीम नहीं है, अंडो, अंडो माने डीम, लेकिन ब्रह्मांडों को अंडों का साथ तुलना किया गया, क्योंकि इसका बारे कटा, इसका ये ब्रह्म कटा हो, इसका छेद होने से चिन्मय पानी कारण सागर से आया हुआ है, इसीलिए बताया गया। तो ये होइमांडो जो तुलना किया है, ये असली में सोने का अंडा नहीं है, इसका थीम, इसका इनर मीनिंग लेना है। आई बात समझ में? होइमांडो महाभूत द्वारा आवृत থাকে।
अर्थात क्या बताया? महाविष्णु का रोम विवर समूह में शंकर सनक का चिद बीज समूह अनंत हिमांड रूपी जातो है। वही सब ब्रह्मांडो महाभूत के द्वारा आवृत रहता है। महाभूत के द्वारा आवृत। महाभूतपुरम एक जगह है साउथ इंडिया में, महाभूतपुरम, वहाँ माध्वाचार्य का आविर्भाव ना रामाचार्य भूल गया। महाभूतपुरम देखना पड़ेगा, भूल गया। और ये जो तात्पर्य ये है, कारणार्णव कारण अर्णव माने समुद्र, कारणार्णवे अर्थात कारण समुद्र में शयन आद्यावतार पुरुष एरूप बृहद व्यापार, जे इनके ऐसा बृहद व्यापार है। कारणार्णवे अर्थात कारण समुद्र में स्वयं करने वाले आद्य पुरुष अवतार का ये जो विचार है, इसमें आप घबरा जाओगे। क्यों? क्योंकि कारणार्णव में अर्थात कारण समुद्र में आद्य पुरुष इतना एक विशाल भी चीज है, इन्फिनिटी। एरूप बृहद व्यापार, ऐसा एक बृहद विषय है जो क्यों बोले इनके शरीर का रोम रोम में अनंत कोटि ब्रह्मांडो बीज उत्पन्न हुए हैं। वही ब्रह्मांड चय चित जगत का अनंत धाम का अनुकरण, वही ब्रह्मांड चय, ब्रह्मांड चय सब दिखाई पड़ता है सागर, वही ब्रह्मांड चय चित जगत का अनंत धाम का अनुकरण है। जब तक पुरुष अवतार का शरीर रहता है, जब तक पुरुषावतार का शरीर रहता है, तब तक ये लोग चिदाभास रूप स्वर्णांडे न्याय। It looks like a golden egg, not like that.
अथचो at the same time Mahavishnu का एट the same time अथचो at the same time Mahavishnu का जगत संकल्प होने से, महाविष्णु का अंदर में जगत संकल्प क्रमे माइक निमित्त उपादान अंश गतो महाभूतगणेर भूत सूक्ष्मांश तादियों के आवरण। क्या बता रहे? एट the same time महापुरुष का जगत संकल्प क्रम लेकर माइक निमित्त उपादान अंश गतो महाभूतगणेर भूत सूक्ष्मांश जो लोगों ये लोगों को आवृत करता है, कवर अप करता है। महाविष्णु जो जगत संकल्प क्रम लेकर महाविष्णु का जगत संकल्प का क्रम माइक निमित्त उपादान अंशगतो, माइक निमित्त उपादान अंशगतो महाभूतगणेर भूत सूक्ष्मांश ताजो के आवरण करके रहता है। पुरुष का निश्वास का साथ यही सब होइमांडो गोल्डन एग्स बाहर में आ जाता है, बाहर में आ जाता है। तब माया का असीम प्रकोष्ठ में प्रवेश करता है, माया का गर्भ में प्रवेश करता है। तब अपंचीकृत भूत द्वारा परिवर्तित है। नारायण स भगवान आपोस्तस्मात् सनातनात् आविरासित करुणार्णो निधि शंकर्षणात्मकः योगो निद्रां गतोस्तस्मिन् सहस्रांशः स्वयं भवा स्वयं महान। फिर आगे चलकर हम लोग विचार बनाएंगे, आगे चलकर कहाँ लिखा है, बोले इसका बाद लिखा है 14 नंबर में, अभी 21 नंबर तक ऐसे ही चलेगा। सृष्टि का रहस्य आदि, महाविष्णु का महिमा, प्रत्यंडो मेवो मेकांक्षा देकांक्षाद विंशति स्वयं। क्या बताया? प्रत्यांडो मेवो मेकांक्षा देकांक्षाद विशति स्वयं सहस्रमूर्धा विश्वात्मा महाविष्णु सनातनः। क्या बताया? एवं प्रत्यंड्यम। इसका बाद महाविष्णु हर ब्रह्मांड में प्रविष्ट होता है। आई बात समझ में? प्रत्यंडो मेवम, धीरे धीरे पाठ करें, देखो, प्रत्यंडो मेवम एकांक्षा एकांक्षा एकांक्षाद एकांक्षाद विशति स्वयं। क्या बताया? प्रत्यंडम मेवो, क्या लिखा है? प्रत्यंडम मेवम प्रत्यंडम प्रत्यंडम एवं एकांक्षा एकांक्षाद एकांक्षाद विशति स्वयं। एक एक अंश होकर, अर्थात महाविष्णु एक एक स्वरूप पकड़ कर सब प्रत्येक ब्रह्मांड में प्रविष्ट हो जाता है स्वयं। सहस्रमूर्धा विश्वात्मा महाविष्णु सनातनः प्रत्यांडम मेवम एकांक्षाद एकांक्षाद विशति स्वयं सहस्रमूर्धा विश्वात्मा महाविष्णु सनातनः। यही महाविष्णु प्रत्येक ब्रह्मांड में एक एक अंश में प्रविष्ट हो जाते हैं और हर ब्रह्मांड में प्रविष्टो तदीयांश सकल, अर्थात गर्भोदकशायी विष्णु का रूप में विराजमान हो जाता है। आई बात समझ में? यही सनातन महाविष्णु, यही सनातन महाविष्णु रूपे सहस्र सहस्र मत्तक विशिष्ट विश्वात्मा, एक एक विश्व का, एक एक ब्रह्मांड का विश्वात्मा है, अनंत ब्रह्मांड का मालिक भी है, सब कुछ है। तो तात्पर्य ये है, सनातन महाविष्णु रूपे सहस्र सहस्र मत्तक विशिष्ट विश्वात्मा, माने हमने पहले ही बताया था, यह सहस्र का मतलब इन अनगिनत, इन्फिनिटी।
सो कारण आधिते स्वयं महाविष्णु महासंकर्षण का अंश है। तो कारणादायी कारण सागर में स्वयं महाविष्णु ये महासंकर्षण का अंश है। इनमें से जितना ब्रह्मांडो निकल के आया है अनंत, यही सब ब्रह्मांडो स्वयं इसी सब ब्रह्मांड में एक एक ब्रह्मांड में स्वयं अंश रूप में प्रविष्ट हो गया और हर एक ब्रह्मांड में प्रत्येक अंश ही गर्भोदकशायी पुरुष एवं सर्वभावेन सर्वभावेन महाविष्णु का सदृश है। सनातन सनातन महाविष्णु का सदृश। इनको समष्टि अंतर्यामी पुरुषो बोला जाता है। समष्टि अंतर्यामी पुरुषो बोला जाता है, जो भी है। फिर ये गर्भोदकशायी विष्णु से बाद में हम दिखाएंगे, यही गर्भोदकशायी विष्णु ब्रह्मा जिसके जिनके नाभि नाल में उत्पत्ति हुए, ये तो है गर्भोदकशायी विष्णु, हर ब्रह्मांड में एक ही है। इसके बाद यही गर्भोदकशायी विष्णु हमारा क्षीर सागर, ये ब्रह्मांड का भीतर, ये ब्रह्मांड का भीतर, ये ब्रह्मांड का भीतर एक क्षीर सागर है। ये ब्रह्मांड का भीतर एक क्षीर सागर है, याद है ना? जिस क्षीर सागर में ये दैत्य दानव का अत्याचार से पृथ्वी मैया को बचाने के लिए पृथ्वी मैया जो रोई है, अफसोस की है, ये पृथ्वी मैया को लेकर यही ब्रह्मा जी, हमारा ब्रह्मांड का ब्रह्मा जी, हमारा ब्रह्मांड का ब्रह्मा जी सारा देवता लोग कर लेकर क्षीर सागर, क्षीर सागर का किनारे पहुंचा और पुरुष सूक्त मंत्रों का द्वारा इनको स्तव की, प्रार्थना की। जब भी आगे चलकर आकाशवाणी हुई, यही क्षीर सागर हमारा ब्रह्मांड में है, यही क्षीर सागर में अनिरुद्ध महाविष्णु रहता है। ध्यान दे, don't be in confusion. पहला कारणोर्णवशाही महाविष्णु, इसके बाद कारणोर्णवशाही महाविष्णु हर ब्रह्मांड में प्रविष्ट होकर गर्भोदकशाही महाविष्णु, इसके बाद हमारा ये ब्रह्मांड में एक क्षीर सागर है। ये क्षीर सागर में अनिरुद्ध महाविष्णु जो सर्वजीव अंतर्यामी, हमारा ये ब्रह्मांड में जितना जीव है अनंत, ये सब जीवों का अंतर्यामी पुरुष परमात्मा का रूप में हर हृदय में विराजमान रहता है। आई बात समझ में? हाँ, ये समस्त अंतर्यामी पुरुषों, ये गर्भोदकशाही विष्णु, ये सर्वतोभाव महाविष्णु का सदृश है, जिनको समष्टि अंतर्यामी पुरुष बोला जाता है। इसके बाद आई बात समझ में, प्रत्यांडमेवं प्रत्यांडमेवं एकांशाद एकांशाद विशति स्वयं सहस्रमूर्धा विश्वात्मा महाविष्णु सनातनः। इसके बाद क्या हुआ? बोले वामांगाद असृजद विष्णुम दक्षिण अंग्याद प्रजापतिम ज्योतिर्लिंगमयम शंभुम कुर्चोदेशाद अवाश्रयत। आई बात समझ में? यही महाविष्णु शिव वामांग से, अपना वाम भाग से विष्णु को और दक्षिण अंग से प्रजापति को एवं कूर्चोदेश अर्थात भ्रूदय, कूर्च मतलब eyebrow, two eyebrow in middle portion, इसका नाम है कूर्चोदेश। वामांगात, ध्यान से सुनिए, वामांगात असृजत विष्णु दक्षिण अंगात प्रजापतिम ज्योतिर्लिंगमयम विष्णु ज्योतिर्लिंगमयम शंभुम कूर्चोदेशात अवाश्रयत। तो फिर महाविष्णु अपना वाम भाग से, लेफ्ट हैंड पार्ट से विष्णु को, दक्षिण पार्ट से, राइट हैंड पार्ट से प्रजापति को, एवं कूर्चोदेश मतलब भ्रुवोर मध्य, भ्रुवोर मध्य जो भूरुद्वय, भूरु आईब्रो, इसका बीच का अंदर में, अंदर से ज्योतिर्लिंगमयम शंभु को सृष्टि की, जिसका बारे में मैं पहले बताया था। वामांग्यात अश्रेयत विष्णुम दक्षिणांग्यात प्रजापतिम ज्योतिर्लिंगोमयम शंभुम कुर्च देशात अवाश्रयत। हो गया। अभी इसका तात्पर्य के बारे में थोड़ा चर्चा हो रहा है। क्या है बोले, इधर लिखा है तात्पर्य में, व्यष्टि अंतर्यामी क्षीरोदकशायी, व्यष्टि अंतर्यामी क्षीरोदकशायी पुरुषी श्री विष्णु हिरण्यगर्भ रूप भगवत अंशई प्रजापति, इन चतुर्मुख ब्रह्मा होते अलग है। हिरण्यगर्भ रूप भगवत अंश प्रजापति चतुर्मुख ब्रह्मा से अलग कंसेप्शन है। हिरण्यगर्भ ही अनंत ब्रह्मांड का प्रत्येक ब्रह्मा का बीज तत्व। कंफ्यूजन ना हो जाए, ध्यान दे। क्या बताया? व्यष्टि अंतर्यामी क्षीरोदकशायी, जो पहले हम बताया, हर ब्रह्मांड में जो जो क्षीर सागर है, इसमें जो अनिरुद्ध विष्णु सर्वजीव अंतर्यामी ब्रह्मांड में, ये व्यष्टि अंतर्यामी पहले वाला बताया था। गर्भोदकशायी विष्णु को क्या बताया? समष्टि अंतर्यामी। समष्टि अंतर्यामी याद है ना? तमाम समष्टि जीवों का उसका अंतर्यामी। और यहां क्षीरोदकशायी विष्णु जो है ये क्षीर सागर में शयन करते हैं, गर्भोदकशायी से आए हुए हैं, और ये हर जीवों का अंदर में परमात्मा का रूप में विराजमान रहता है, इसलिए इसका नाम हो गया क्या? व्यष्टि। संस्कृत नॉलेज अगर नहीं है तो ये दिक्कत होगी। व्यष्टि समष्टि तो वेरी कॉमन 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 हलो इंडिविजुअल समेशन। एक है समष्टि अंतर्यामी, समष्टि माने समेशन, व्यष्टि माने ऑल इंडिविजुअल जीवों का अंतर्यामी। ये सीधा बात है, इसमें हैरान का कोई बात है नहीं, सीधा है। तो व्यष्टि अंतर्यामी क्षीरोदकशायी पुरुष ये श्री विष्णु है। हिरण्यगर्भरूप, ध्यान दे, ये हिरण्यगर्भरूप, हिरण्यगर्भ is the possibility संभावना जिसमें सारे ये सब सृष्टि का प्रकार। ये हिरण्यगर्भरूप भगवत अंश, इसका नाम है प्रजापति। ये जो प्रजापति है, हमारा जो चतुर्मुख ब्रह्मा, Krishna ही तो चतुर्मुख है, Krishna से चतुर्मुख ब्रह्मा से पृथक है। ये हिरण्यगर्भ ही, ये हिरण्यगर्भो, ये अनंत ब्रह्मांड का ये हिरण्यगर्भो, ये हिरण्यगर्भो जो भगवत अंश प्रजापति जिसको बताया है, ये हिरण्यगर्भ ही अनंत ब्रह्मांड का प्रत्येक ब्रह्मा का बीज तत्व, माने हर एक ब्रह्मा ब्रह्मांड में, हर एक ब्रह्मा हर एक ब्रह्मांड में जो आते हैं, इसका बीज तत्व है, मूल तत्व है, ये प्रत्येक ब्रह्मा का बीज तत्व है। और चतुर्मुख ब्रह्मा अलग है। और ज्योतिर्लिंग शंभु तदीय मूल तत्व आदि लिंग रूप शंभु, जिनके विषय में पहले ही हम बताया था, ये ज्योतिर्लिंगमय शंभु तदीय मूल तत्व आदि लिंग रूप शंभु जो पहले बताया था, तो कैसे कैसे महाविष्णु देखने का बाद जो शंभु लिंग है प्रकृति के साथ संस्पर्श में आकर सृष्टि रचाते हैं, ये अनंत अनंत ब्रह्मांड का विकास होता है सृष्टि, ये जो बताया। ये ज्योतिर्लिंगमय शंभु जो है तदीय मूल तत्व आदिलिंग शंभु का, आदिलिंग शंभु का प्रभुत्व प्रकाश मात्र। आदि जो पहले हमने बताया था, आदि लिंग रूप शंभु का प्रभुत्व प्रकाश मात्र, विष्णु महाविष्णु का सांश तत्व, जो विष्णु जो हमने बताया पहले पहले श्लोक में, ये सृष्टि स्थिति प्रलय के लिए ब्रह्मा विष्णु महेश्वर, ये जो नाम हमने अभी बताया ना, महाविष्णु का वाम अंश से विष्णु को, दक्षिण अंश से प्रजापति को, और कूर्च अर्थात भ्रूद्वय आईब्रो, इसका बीच में से ज्योतिर्लिंगमय शंभु को सृष्टि किया है। इसी का ही चर्चा, इन्हीं का ही चर्चा हो रहा है। वैष्णव अंतर्यामी क्षीरोदकशाही विष्णु ही श्री विष्णु, हिरण्यगर्भ भगवत अंश ही प्रजापति, इन्होंने ये जो है चतुर्मुख ब्रह्मा से अलग है। और यही हिरण्यगर्भ ही अनंत ब्रह्मांड का प्रत्येक ब्रह्मा का बीज तत्व है। फिर आगे चलकर कह रहे हैं ज्योतिर्लिंगमय शंभु जो है तदीय मूल तत्व, इनके जो मूल तत्व आदि लिंगो रूप शंभु का प्रभुत्व है प्रकाश मात्र, ए क्लियर एक्सप्रेशन, प्रभुत्व प्रकाश मात्र। और अभी जो विष्णु है, महाविष्णु का सांश तत्व, जिसका बारे में हमने अभी बताया था, महाविष्णु का सांश तत्व। अतएव सर्वमहेश्वर एवं प्रजापति और जो शंभु है, जो तत्व हमने बताया, प्रजा एवं प्रजापति और शंभु ये महाविष्णु का विभिन्न अंश। समझा नहीं? बहुत बहुत सिद्धांत तो जिसका हृदय में है वही समझ सकता है, बाकी आदमी हवा का माफिक सुनेगा उधर से निकल जाए। क्या करें हम, इसका क्या इलाज है बताओ। विष्णु ये तो ऑर्डिनरी सिद्धांत है, जो विष्णु तत्व हमने बताया ये महाविष्णु का सांश तत्व, सांश तत्व दो तत्व है जगत में, एक सांश विभिन्न अंश। विभिन्न अंशों में जीव तत्व भी आता है। फलो ये विष्णु महाविष्णु के सांश तत्व एवं सर्वमहेश्वर एवं प्रजापति और शंभु महाविष्णु का विभिन्न अंश, विभिन्न अंशों में आता है, सांशों में आता नहीं, विभिन्न अंशों में आता है। अतएव आधिकारिक देव विशेष, महाविष्णु का विभिन्न अंश जो है ये आधिकारिक अर्थात अधिकार प्राप्त देवता, अधिकार प्राप्त देवता में गिनती होता है। तो ये महाविष्णु का विभिन्न अंश है। अतः आधिकारिक देव विशेष, ये आधिकारिक देवता में गिनती होता है। शिव शक्ति बामे थाके, अपना शक्ति बायां भाग में रहता है महाविष्णु का, ये तो नियम है, है ना, किसी भी शक्ति बायां में रहती है। तो शिव शक्ति बायां भाग में रहती है, इसीलिए महाविष्णु का चित्त शक्ति शुद्ध सत्व से वामांग में विष्णु का उदय है, क्योंकि विष्णु ही ईश्वर रूप में प्रत्येक जीवों का अंदर में परमात्मा का रूप में अंतर्यामी का रूप में विराजमान रहता है। वेदों में जिसको अंगुष्ठ मात्र पुरुष बोल के चिन्हित किया गया, वर्णन किया है, प्रादेश मात्रम पुरुषम बसंतम। प्रादेश, प्रादेश जानती हो? प्रादेश जानती हो? आइडिया ही नहीं है कुछ, क्या करोगे? <laughs> प्रादेश मतलब अपना जो हाथ है, अपना हाथ है ना, प्लाम प्लाम, इसमें अंगुष्ठ हो, वृद्धांगुली से लेकर कनिष्ठ अंगुली तक प्रसार कर दो, एक्सटेंड कर दो। इस समय जो जगह आता है इसका नाम है प्रादेश मात्रम पुरुषम वसंतम। और भागवत में है प्रादेश मात्रम पुरुषम वसंतम। और वेदों में अंगुष्ठ मात्र पुरुष बोल के जिसको सुना जाता है, अंतर्यामी भगवान ये पालन करता, पालन पोषण में लगे रहते हैं। कर्मी लोग समूह, जो कर्मी व्यक्ति है, इनको ही योगेश्वर नारायण बोल के पूजा में लाता है। कर्मी लोग जो कर्मकांडी है, कर्मी लोग हैं, इन्हीं को ही योगेश्वर नारायण बोल के पूजा करते हैं। और इन्हीं को ही जोगीगण परमात्मा बोल के ध्यान करके समाधि प्रत्याशा करते रहते हैं। आई बात समझ में? बहुत चेष्टा करने से थोड़ा बहुत समझ में आता है, और गुरु की होने से पूरा समझ। तो फिर ये जो अगले वाला जो श्लोक है 16 नंबर, इसमें बताया गया अहंकारात्मक विश्वम तस्माद एतत् बजायत। अगले जब बाद में हम चर्चा करेंगे अगले हफ्ता में, हम दिखाएंगे पुरुष सूक्त मंत्रों में क्या गंभीर विचार है। ये वेदों का ही है, ब्रह्मा का मुख से निकाला हुआ है। पुरुष तो जो अभिषेक का टाइम में प्रायः सुना जाता है, महामंत्र देखे भी किसी किसी जगह अभिषेक होता है, पंचतत्व देखे भी होता है, पंचतत्व का महामंत्र देखे राधा गोविंद का हो जाता है। फिर भी पुरुष मंत्र बोलना जरूरी है। ब्रह्मा जी आदि को भी आदि गुरु किया है, इसलिए हम लोग भी कहते हैं, करते हैं।
तो ये जो अहंकारात्मक विश्वम तस्माद एतत् बजायत, इसका गहरा मीनिंग है, सृष्टि तत्व का साथ जोड़ा हुआ है ना। तो इसमें बताया गया तस्मात् अर्थात यही शंभु से, तस्मात् मतलब अगले श्लोक में जो बताया गया तस्मात् यही शंभु से अहंकारात्मक अहंकार स्वरूप एतत् विश्वम बजायत मतलब उत्पन्न हुई है। अहंकारात्मक विश्वम तस्माद् एतद् बजायत, माने क्या है? माने ये है जीवों का संबंध में शंभु का क्रिया यहां तक है जो यही शंभु से अहंकार आत्मक विश्व का उत्पन्न हुई है। जीवों का संबंध में शंभु का क्रिया यही है, क्या है कि यही शंभु से अहंकार आत्मक विश्व का उत्पन्न। तात्पर्य क्या है, ध्यान दे। विश्व का उत्पन्न बोलने से घबरा ना जाओ। इसमें एंटरप्रेन्योरशिप, आपका अंदर में सोच विचार आ रहा है, एक बिजनेस खोलेंगे, एक व्यापार खोलेंगे, विचार आया, तो फिर आप इसी तरफ आगे बढ़े, इसका नाम है एंटरप्रेन्योरशिप, ठीक है ना। लेकिन आपका अंदर में आत्मा है, आत्मा का ऊपर का कवरिंग है सूक्ष्म देह, इसका ऊपर चोला, मोटा चोला जो है ग्रॉस बॉडी है। कहने का मतलब है अंदर में जो चेतन पदार्थ तो आत्मा अगर ना रहे तो ये गिर जाएगा, ये तो मैटर है। लेकिन एक बात ध्यान देना, जब भी आत्मा का साथ प्रकृति का कोई टच नहीं है, हो नहीं सकता, फिर भी इसका ऊपर जो कवरिंग है, ये जो सूक्ष्म आत्मा, सूक्ष्म शरीर, इसका मन बुद्धि चित्त अहंकार, ये सदियों कालों से चलते आ रहा है।
Krishna बोली সেই जीव अनादि बहिर्मुख अतएव माया तारे देय संसार दिदु। आई बात समझ में? तो अगर चिन्मय आत्मा नहीं है तो एंटरप्रेन्योरशिप का कोई सवाल ही नहीं पैदा होता, कहां से आएगा? वो चिन्मय आत्मा है और उसका ऊपर माया चढ़ा हुआ है, कवरिंग, इसलिए एंटरप्रेन्योरशिप आ रहा है। लेकिन गहरा विचार ये कि आत्मा अर्थात चेतनमय आत्मा अगर नहीं रहे तो फ्री will किसका रहेगा? बिजनेस कौन करेगा? बिजनेस करने का जो इच्छा है फ्री will say आया हुआ ना, तो फ्री will तो आत्मा का है। लेकिन कंफ्यूजन ये है, माया का कवरिंग होने का कारण इसमें बताया गया, ये जो मैंने कर दिया ये बिजनेस, मैंने ये बिल्डिंग बनाया, इसीलिए ये शब्दों को ध्यान से विचार करना। अहंकार आत्मक विश्वम तस्मात् एतत् बजायत। अगर शंभु जो तमगुण का अधिष्ठात्री देव है, इच्छा करके, ऐसा तो शंभु परमहंस है, तो ये जो है ये अहंकारात्मक विश्व का उत्पत्ति। अहंकारात्मक विश्व में प्रकृति मैया अर्थात प्रकृति और पुरुष अगर ना रहे तो होगा नहीं, होगा नहीं ना। प्रकृति और पुरुष मिलकर होता है एक साथ। चेतनमय आत्मा ना रहे तो सारे सृष्टि बेकार है। तो इसलिए अहंकारात्मक जिसका अंदर में मी, माइन, मैं, मेरा ये विचार ना रहे तो अगर ना रहे तो सृष्टि नहीं हो, सृष्टि का कोई सवाल नहीं है। मैं, मेरा ये विचार अहंकारात्मक विश्व का उत्पत्ति शंकर से हुआ। अहंकार आत्मकम विश्वम तस्माद एतत् बजायत। जीव संबंध में शंभु का क्रिया यही है कि यही शंभु से अहंकारात्मक विश्व का उत्पत्ति हुआ है। मैंने थोड़ा इंटरनल थीम को बताया, थीम मतलब इंटरनल थीम। तात्पर्य ये है मूल तत्वों में भगवत तत्व, तात्पर्य ये है कि मूल तत्वों में भगवत तत्व पृथक अभिमान शून्य, पृथक कोई अभिमान पहले नहीं था मूल तत्व में, भगवत तत्व में। तात्पर्य ये है मूल तत्व में अर्थात भगवत तत्व में पृथक अभिमान शून्य सर्वसत्वमय, और माइक जगत में विभिन्न अभिमान रूप विभिन्न डाइवर्सिफाइड विभिन्न ध्यान दे, फिर से हम बताएं, मूल तत्व भगवत तत्व में पृथक अभिमान शून्य सर्वसत्वमय एक तत्व था। माइक जगत में जो विभिन्न विभिन्न अभिमान रूप लिंगों का अर्थात चिन्ह, चिन्ह लिंग मतलब चिन्ह, पृथक सत्ता का उदय होता है। मैं मेरा का, मैं मेरा का। माइक जगत में जो विभिन्न अभिमान रूप लिंगों का अर्थात चिन्हों का पृथक सत्ता का उदय होता है, एक स्पेशलिटी। ये जो उदय होता है पृथक तत्वों का, उसी शुद्ध सत्ता का माइक प्रतिफलन, उसी शुद्ध सत्ता का विकृत प्रतिफलन, उसी शुद्ध सत्ता का विकृत प्रतिफलन, शुद्ध सत्ता का माइक प्रतिफलन। एवं यही आदि शंभु रूप में, यही आदि शंभु रूप में रमा देवी का विकार रूप माइक जन्यात्मक आधार तत्व के मिलित हो गया। जिस समय शंभु केवल द्रव्य गुहात्मक उपादान तत्व मात्र, उस समय जिस समय ये सब मिलने का बात हमने बताया था, क्या बताया था? अगर लिंक खो जाए तो आप भी खो जाओगे, समझ नहीं पाओगे। माइक जगत में वो जो मूल तत्व भगवत तत्व का पृथक अभिमान शून्य सर्वो सत्वमय एक तत्व था, लेकिन माइक जगत में जो विभिन्न अभिमान रूप लिंगों का तथा चिन्हों का पृथक सत्य का उदय होता है, वही ओरिजिनल में जो शुद्ध सत्ता का माइक प्रतिफलन ये है। ये जो हमने अभी बताया ये शुद्ध सत्ता का माइक प्रतिफलन बताया। एवं आदि शंभु रूप में, आदि शंभु विष्णु तत्व है, आदि शंभु रूप में रमा देवी का विकार रूप माइक जन्यात्मक आधार तत्व में मिलित होता है। आई बात समझ में? जितना सारे जीव, अनंत जीव, ये माइक रमा देवी जो मूल जो अंतरंगा शक्ति उसका प्रतिफलन इस जगत में माइक, इसका गर्भ में संचारित हो जाता है, जन्यात्मक आधारे मिलित होता है आदि। उसी समय शंभु केवल द्रव्य गुहात्मक उपादान तत्व मात्र, अर्थात द्रव्य मैटर, मैटर माने इंग्रेडिएंट्स, विश्व सृष्टि का निर्माण का जो द्रव्य है वही शंभु केवल द्रव्य गुहात्मक उपादान तत्व मात्र। फिर जिस समय तत्व विकास ग्रेजुअली होते होते प्रत्येक ब्रह्मांड में अलग अलग से प्रकाशित होता है, तब भ्रूद्वय अतः आईब्रू का बीच में से जो शंभु उत्पन्न होता है, उत्पन्न या तो शंभु तत्व में हो, शंभु तत्व में भी विकास रूप रुद्र तत्व का उदय होता है, वही ओरिजिनल शंभु तत्व। तथापि हर अवस्था में शंभु तत्व, हर अवस्था में, तथापि फिर भी हर अवस्था में शंभु तत्व मतलब अहंकार आत्मक, क्योंकि मैं मेरा ये विचार नहीं रहने से सृष्टि नहीं आगे बढ़ेगा। अब ये बताओ, अगर दुनिया में मैं कुछ नहीं हूँ, मैं क्यों मेरा कुछ नहीं है, ऐसा अगर ओरिजिनल विचार रहता तो सृष्टि का प्रचार प्रसार होना संभव होता। जैसे ब्रह्मा 7 जन्म में बहुत बार प्रयास, पहले मानस जन्मों से लेकर बहुत जन्मों का कोशिश कुछ हुआ नहीं, बाद में जब स्त्री पुरुष का कंसेप्शन लाया तब से सृष्टि धक्का धक बढ़ने चला। आई बात समझ में? किसी का अंदर में कोई अभिमान नहीं है फिर भी कर्म कर रहा है, ये संभव नहीं है। ये एकमात्र तो महापुरुष का गीता में जो होता है। ऑर्डिनरी आदमी का अंदर में अभिमान है, इसीलिए कोई भी बिजनेसमैन कुछ भी करे, कोई साइंटिस्ट कुछ भी करे, डॉक्टर कुछ करे, लॉयर कुछ करे, मास्टर कुछ भी करे, they are driven by their false ego. इसके अलावा होता नहीं। आदि शंभु का समय जो चर्चा किया था, जो आदि शंभु से अनंत ब्रह्मांडों का कैसे बीर्जो आया, इसका मतलब है बीर्जो मतलब ये द्रव्य गुहात्मक उपादान मात्र पहले था उसी समय। आज जिस समय तत्व विकास होते होते हर ब्रह्मांड में प्रकाशित होता है, तब अलग सा एक एक ब्रह्मांड में है भ्रूदेश आईब्रू से जो उत्पन्न होता है प्रजापति का आईब्रू से बीच में से ये शंभु तत्व, उसी शंभु तत्व का यही है। लेकिन ये शंभु तत्व और वो शंभु तत्व एक जैसा लगता है, वहां से ये ओरिजिनली आया है। और उनके जो गुण हैं ये शंभु तत्व में विकास रूप रुद्र तत्व का उदय होता है। फिर भी हर हालत में चाहे मूल शंभु तत्व हो या रुद्र तत्व हो, इसी ब्रह्मांड में हर शंभु तत्व में अहंकार रहेगा ही रहेगा, अहंकारात्मक है ही है। परमात्मा का चित किरण, परमात्मा का चित किरण से उदित होकर चितकन अनंत जीव समूह अपने को भगवत दास मात्र अभिमान करने से माइक जगत का साथ और कोई संबंध टिकता नहीं, रहता नहीं। लेकिन ये होना मुश्किल है। समझ में आया? परमात्मा ऐसे तो गीता में बताया गया ममैव अंश जीवलोक जीवभूत सनातन, परमात्मा भी Krishna ही है। तो परमात्मा का चित किरण से उदित होकर चित किरण अनंत जीव समूह अपने को भगवत दास अभिमान करने से आगे चलकर माइक जगत से छुटकारा मिलता है, अर्थात माइक जगत के साथ असंबंध नहीं चलता है। ये लोग वैकुंठों में चला जाता है। यही अभिमान भूल के ये लोग मैं Krishna दास हूं, जीवे स्वरूप है Krishna दास, जीवे स्वरूप है Krishna नित्य दास, ये अभिमान अर्थात पक्का अभिमान, शुद्ध अभिमान, ये जो शुद्ध अभिमान, मैं Krishna का दास हूं, हनुमान जी बोल रहा है मैं राम जी का दास हूं, यही जो शुद्ध अभिमान भूल के जब माया का भोक्ता माया को भोगना चाहता है, एंजॉय करना चाहता है, तब यही शंभु अहंकार तत्व ये लोगों को सत्ता में प्रवेश, ये शंभु तत्व में प्रवेश, अहंकार तत्व ये लोगों को, अहंकार तत्व ये लोगों को सत्या में प्रवेश कर जाता है और पृथक पृथक तत्व करके दे देता है शंभु का माध्यम में।
जब शुद्ध सत्वमय जो अभिमान है, मैं जीवे स्वरूप है Krishna नित्य दास, ये अभिमान भूल के जब माया का भोक्ता होना चाहता है, एंजॉय करना चाहता है, तब यही शंभु का अहंकार तत्व इन लोगों का सत्ता में प्रविष्ट होकर मैं अलग हूं, पृथक पृथक अभिमान बना देता, पृथक पृथक भक्ति तत्व करके पेश कर देता है। आई बात समझ में? तो दोबारा बताएं, यही जो अभिमान जो शुद्ध मैं जीवों का जीवे स्वरूप है Krishna नित्य दास, ये भूल के जब ये माया का भोक्ता, माया को भोगना चाहता है, तब यही शंभु तत्व से जो अहंकार तत्व है, ये इन लोगों का अंदर में सत्ता में प्रविष्ट हो जाता है। प्रविष्ट होके हर जीवात्मा को पृथक भोक्तृत्व तत्व करके, मैं अलग सा भोगी हूं, मैं मालिक हूं, आप भी एक अलग मालिक हो, ये लोग का पृथक सत्ता में प्रविष्ट होकर इसको अलग अलग सा एक कंपटीशन शुरू कर देता है और पृथक पृथक भक्ति अभिमान, ये इनके मकान बारी है, ये मेरा मकान बारी है, ये इनके पत्नी है, मेरा पत्नी है, और कुछ ये सब धोखाबाजी है, सब धोखाबाजी है। ये शंभु तत्व अहंकार तत्व इस जीवों का सत्ता में प्रविष्ट होकर ये लोग को पृथक अभिमान का पैदा करके ईच एंड एवरीबॉडी को अलग अलग सब प्लेटफॉर्म में एक ड्रामा करने के लिए पेश कर देता है। सो शंभु ही अहंकारात्मक विश्व और जीवों का माहिक देहात्माभिमान का मूल तत्व। क्या बताए? सो ये शंभु तत्व ही अहंकारात्मक विश्व एवं जीवों का माइक देहात्माभिमान का, जीवों का अलग अलग जीवों का माइक देहात्माभिमान का मूल तत्व है, जिसका बारे में मूल श्लोक दोबारा पाठ करें, आपको समझ में जरूर आना ही चाहिए। अहंकारात्मक विश्वम, अहंकारात्मक विश्वम तस्मात् बजायत अहंकारात्मक विश्वम तस्मात् एतत् बजायत द्वारा पाठ करें। अहंकारात्मक विश्वम तस्माद् एतत् बजायत। आज यहाँ तक चर्चा का विश्राम रखे क्योंकि समझ में नहीं आएगा। आप लोग बाहरी विचार में व्यस्त हो इसलिए समझ में आना बहुत कठिन है, फिर भी बहुत इजी जैसे मैं बता रहा हूँ, हो सके कि क्रिटिकल तत्व फिर भी इजी है। जस्यैक निःशेषितो कालमथावलंबो जीवंती लोम विलजा जगदंडनाथा विष्णुर महानस इहो जस्सु कला विशेषो गोविंदमादि पुरुषम तमहम भजामि। यहाँ तक चर्चा का विश्राम दे, क्षमा करे। वांछा कल्पतरु से कृपा सिंधु पतितानं पावनेभ्यो वैष्णव्यो नमो नमः।